हेलो स्टूडेंट्स, आज इस वीडियो में हम करेंगे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस की एक क्विज और उसमें पार्ट हमने जो लिया है वो है एक दल के प्रभुत्व का दौर, यानी कि Era of One Party Dominance. तो इंग्लिश और हिंदी दोनों भाषाओं में ये क्विज है। तो इस पार्ट दो का पार्ट वन हम आपके पास लेके आए हैं। तो शुरू करते हैं क्विज को। क्वेश्चन नंबर एक है, पंद्रह नवंबर उन्नीस सौ बयालीस को संविधान सभा में यह कथन किसके द्वारा कहा गया? हिंदुस्तान की राजनीति में नायक पूजा जितनी बड़ी भूमिका अदा करती है उसकी तुलना दुनिया के किसी भी देश की राजनीति में मौजूद नायक पूजा के भाव से नहीं की जा सकती। लेकिन राजनीति में नायक पूजा का भाव सीधे पतन की ओर ले जाता है और यह रास्ता तानाशाही की तरफ जाता है। Whose statement was said in the Constituent Assembly on November 25, 1942? The rule that hero worship plays in the politics of India cannot be compared to the sense of hero worship present in the politics of any country of the world. But in politics, the spirit of hero worship leads directly to the downfall and this path lead to dictatorship. Option A Doctor Bhimrao Ambedkar, B है कन्हैयालाल माणिकलाल मुंशी, सी एन गोपाल स्वामी अयंगर और डी है अल्लादी कृष्ण स्वामी अय्यर। तो आपको बताना है ए बी सी डी में से वो कौन व्यक्ति थे जिन्होंने ये कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली यानी कि संविधान सभा में कहा था। तो उसको बताने के लिए आपका समय शुरू हो रहा है अब। तो इसका जो सही जवाब है वो है A doctor Bhimrao Ambedkar. Question number दो है, भारतीय संविधान को कब अंगीकार किया गया? When was Indian constituent adopted? तो ऑप्शन ए है छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास यानी कि ट्वेंटी सिक्स नवंबर नाइनटीन फोर्टी नाइन, बी है छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास यानी कि ट्वेंटी सिक्स जनवरी नाइनटीन फिफ्टी, सी है चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास यानी कि ट्वेंटी फोर्थ जनवरी नाइनटीन फिफ्टी और डी है छब्बीस दिसंबर उन्नीस सौ उनचास यानी कि ट्वेंटी सिक्स दिसंबर नाइनटीन फोर्टी नाइन। तो आपको बताना है कि ए बी सी डी में से कौन सा आंसर ठीक है। तो उसके लिए आपका समय शुरू होता है अब। तो इसका सही जवाब है ए छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास यानी कि छब्बीस नवंबर 1949 को भारतीय संविधान को यानी कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन को अंगीकार या अडॉप्ट किया गया था। क्वेश्चन नंबर तीन है, भारतीय संविधान पर कब हस्ताक्षर किए गए यानी कि when was the Indian constitution signed? तो ऑप्शन ए है छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास यानी कि छब्बीस नवंबर 1949, बी है छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास यानी कि छब्बीस जनवरी 1950, सी है 24 जनवरी 1950 यानी कि 24 जनवरी 1950 और डी है 26 दिसंबर उन्नीस सौ उनचास यानी कि 26 दिसंबर 1949। तो आपको बताना है कि ए बी सी डी में से कौन सा वो दिन है जिस दिन भारतीय संविधान के ऊपर हस्ताक्षर किए गए थे। तो उसके लिए आपका समय शुरू हो रहा है अब। तो इसका जो सही जवाब है वो है सी, 24 जनवरी 1950 यानी कि 24 जनवरी 1950। क्वेश्चन नंबर चार है, भारतीय संविधान को कब लागू किया गया यानी कि when was Indian constitution implemented. तो ऑप्शन ए है 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास यानी कि 26 नवंबर 1949, बी है 24 जनवरी 1950 यानी कि 24 जनवरी 1950, सी है 26 जनवरी 1950 यानी कि 26 जनवरी 1950 और डी है 26 दिसंबर उन्नीस सौ उनचास यानी कि 26 दिसंबर 1949। तो आपको बताना है किस दिन भारतीय संविधान को लागू किया गया। तो उसके लिए आपका समय शुरू हो रहा है अब। तो इसका जो सही जवाब है वो है सी, 26 जनवरी 1950। क्वेश्चन नंबर पाँच है, जनवरी 1950 में गठित चुनाव आयोग के पहले चुनाव आयुक्त किसे बनाया गया यानी कि who was appointed the first election commissioner of the election commission set up in January 1950। तो ऑप्शन ए है डॉक्टर नागेंद्र सिंह, बी है एस पी सेन वर्मा, सी है के वी के सुंदरम और डी है सुकुमार सेन। तो आपको बताना है कि ए बी सी डी में से वो कौन व्यक्ति थे जो हमारे पहले चुनाव आयुक्त हुए हैं। तो उसके लिए आपका समय शुरू हो रहा है अब। तो इसका जो सही जवाब है वो है डी, सुकुमार सेन। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर छः, पहले दो आम चुनावों में मतदान का क्या तरीका था यानी कि what was the way to vote in the first two general elections. तो ऑप्शन ए है मतपत्र पर उम्मीदवार का नाम लिखकर मतपेटी में डालना यानी कि to write the name of the candidate on the ballot. B है मतपत्र पर उम्मीदवार का नाम और चुनाव चिन्ह पर मोहर लगा कर यानी कि by sealing the candidate name and election symbol on the ballot. और सी है उम्मीदवार के नाम और चुनाव चिन्ह की अलग-अलग पेटियों में खाली कागज डालना यानी कि inserting blank paper in, uh, different boxes of candidates name and election symbol. और डी है उम्मीदवार के नाम और चुनाव चिन्ह की अलग-अलग पेटियों में खाली मतपत्र डालना यानी कि placing blank ballot in separate boxes of candidates name and election symbols. तो आपको बताना है कि ए बी सी डी में से कौन सा जवाब सही है। तो उसके लिए आपका समय शुरू हो रहा है अब।
तो इसका जो सही जवाब है वो है डी, उम्मीदवार के नाम और चुनाव चिन्ह की अलग-अलग पेटियां वहाँ रखी जाती थी और उनमें खाली मतपत्र जो है उनको डालने होते थे अपने पसंद के उम्मीदवार की पेटी में। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सात, पहले दो आम चुनावों के बाद मतदान के तरीके में क्या परिवर्तन किया गया, यानी कि what was the change in the voting pattern after the first two general elections. तो ऑप्शन ए है मतपत्र पर उम्मीदवार का नाम लिखकर मतपेटी में डालना, यानी कि to write the name of the candidate on the ballot. B है मतपत्र पर उम्मीदवार का नाम और चुनाव चिन्ह पर मोहर लगाकर, यानी कि by sealing the candidate's name and election symbol on the ballot. C है उम्मीदवार के नाम और चुनाव चिन्ह की अलग-अलग पेटियों में खाली कागज डालना, यानी कि inserting blank paper in different boxes of candidates name and election symbol. और डी है उम्मीदवार के नाम और चुनाव चिन्ह की अलग-अलग पेटियों में खाली मतपत्र डालना, यानी कि placing blank ballots in separate boxes of candidates name and election symbol. तो आपको बताना है कि ए बी सी डी में से कौन सा उत्तर ठीक है, तो उसके लिए आपका समय शुरू हो रहा है अब। तो इसका जो सही जवाब है वो है बी, कि उस समय जो मतपत्र के ऊपर उम्मीदवार का नाम और चुनाव चिन्ह लिखा होता था उसके ऊपर मोहर लगाकर मतपेटी में डाला जाता था। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर आठ, पूरे देश में इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन यानी कि ईवीएम का इस्तेमाल किस साल से शुरू हुआ? From which year did the use of electronic voting machine EVM across the country start? तो ऑप्शन ए है उन्नीस सौ नब्बे यानी कि नाइनटीन नाइन्टी, बी है टू थाउजेंड यानी कि दो हज़ार, सी है दो हज़ार चार यानी कि टू थाउजेंड फोर और डी है उन्नीस सौ अट्ठानवे यानी कि नाइनटीन नाइन्टी एट। तो आपको बताना है कि किस साल से ईवीएम का पूरे देश में चुनावों में प्रयोग शुरू हो गया था, तो उसके लिए आपका समय शुरू हो रहा है अब। तो इसका जो सही जवाब है वो है सी, दो हज़ार चार से, यानी कि दो हज़ार चार से पूरे देश में इलेक्शन जो हैं वो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन के जरिए किए जाने लग गए थे। क्वेश्चन नंबर नौ है, स्वतंत्र भारत में पहले आम चुनाव कब से कब तक हुए, यानी कि how long was the first general election held in independent India. तो ऑप्शन ए है नवंबर उन्नीस सौ इक्यावन से फरवरी उन्नीस सौ बावन, यानी कि नवंबर nineteen fifty one to February nineteen fifty two. B है अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन से फरवरी उन्नीस सौ बावन, यानी कि अक्टूबर nineteen fifty one to February nineteen fifty two. C है दिसंबर उन्नीस सौ इक्यावन से मार्च उन्नीस सौ बावन तक, यानी कि दिसंबर nineteen fifty one to March nineteen fifty two. D है नवंबर उन्नीस सौ से फरवरी उन्नीस सौ बावन, यानी कि नवंबर 1951 टू फरवरी 1952। तो आपको बताना है कि ए बी सी डी में से वो कौन सा समय अवधि थी जब पहले स्वतंत्र भारत के चुनाव हुए थे। तो उसके लिए आपका समय शुरू हो रहा है अब। तो इसका जो सही जवाब है वो है अक्टूबर उन्नीस सौ इक्यावन से फरवरी उन्नीस सौ बावन, यानी कि ऑप्शन बी करेक्ट है। कि इन चुनावों को उन्नीस सौ बावन के पहले आम चुनाव कहते हैं क्योंकि ज़्यादातर भागों में जो है चुनाव वो उन्नीस सौ बावन में ही हुए थे। अब इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर दस। यह बात हर जगह मानी जा रही है कि भारतीय जनता ने इतिहास में लोकतंत्र के सबसे बड़े प्रयोग को बखूबी अंजाम दिया। यह किसका कथन है? यानी कि it is believed everywhere that the Indian public was done the biggest experiment of democracy in history. Whose statement is this? तो ऑप्शन ए है टाइम्स ऑफ इंडिया, बी है हिंदुस्तान टाइम्स, सी है लंदन टाइम्स और डी है नव भारत टाइम्स। तो आपको बताना है कि ये किस अखबार में ये बात छपी थी। तो इसके लिए आपका समय शुरू हो रहा है अब। तो इसका जो सही जवाब है वो है बी, हिंदुस्तान टाइम्स, यानी कि हिंदुस्तान टाइम्स वो अखबार था जिसने ये बात कही थी। इलेक्शन के बाद सफलतापूर्वक जब चुनाव संपन्न हुए कि यह बात अब हर जगह मानी जा रही है कि अनपढ़ जो भारतीय जनता थी, जिनके लिए माना जाता था कि चुनाव तो अमीर और पढ़े लिखे लोगों के द्वारा किया जाता है, तो उस समय भारत की जनता में साक्षरता की दर पंद्रह प्रतिशत थी और अधिकतर जो जनता थी वो गरीबी के रेखा के नीचे रह रही थी। फिर भी भारतीय इतिहास में लोग जो ये इलेक्शन थे वो सफलतापूर्वक कराए गए और हारे हुए कैंडिडेट्स ने भी अपने ये माना कि इस चुनाव जो है वो निष्पक्ष तरीके से किए गए हैं, इसीलिए जो है ये बात अखबारों में छपी थी। इसके साथ ही ये वीडियो समाप्त हुआ। आपने इसको देखने के लिए जो अपना कीमती समय दिया उसके लिए धन्यवाद। अपना स्कोर कैलकुलेट करके कमेंट बॉक्स में बताइए कि दस में से आपको कितने अंक मिले हैं। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक करें और अब अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें और अपने साथी दोस्तों रिश्तेदारों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि वो भी इसका लाभ उठा सकें। धन्यवाद।